ओम क्रीम कालिकाय नमः। मेरा नाम है Neelam Durga Bhawani. आज की इस रीडिंग में हम जानेंगे मलाइका अरोरा के फादर Anil Arora की जो मृत्यु हुई है, यह एक सुसाइड है या फिर यह एक प्लान तरीके से किया गया मर्डर है। तो यहाँ पर आज हम यह जानेंगे कि यह हत्या है या आत्महत्या। तो चलिए जानते हैं। जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और आज की इस रीडिंग में हम इस बात को जानने का प्रयास करेंगे कि क्या हुआ था उनके साथ, क्या यह एक हत्या है या फिर यह एक आत्महत्या है। क्योंकि यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन आई है वह यह है कि उन्होंने वेडनेसडे को, यानी कि 11 सितंबर बुधवार को सुबह 9 बजे अपने बांद्रा स्थित घर से, फ्लैट से ऊपर से उन्होंने छलांग मार दी, जिसके बाद उनकी मृत्यु हो गई है। लेकिन यहाँ पर जानना आवश्यक है कि यह एक साजिश है या फिर उन्होंने आत्महत्या की है। देखिए, यहाँ पर कोई महिला दिख रही है जो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड है, दुखी है और अबेंडन फील कर रही है। ये महिला कौन है यहाँ पर ये देखते हैं। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कुछ मतभेद हुआ है इनका किसी महिला के साथ और यहाँ पर जो भी ये महिला है ये बहुत दुखी है और जो भी चीज़ें हैं वो अपने आप को अबेंडन महसूस कर रही है कि उसके साथ ये पर्सन गलत कर रहा है। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि इनके फादर का किसी के साथ कोई ना कोई आर्ग्यूमेंट चल रहा था यहाँ पर और यहाँ पर चीज़ें जो दिखाई जा रही हैं वो रियलिटी नहीं है। यहाँ पर कुछ चीज़ें छुपाई जा रही हैं। और देख लेते हैं ऐसा क्या है जो ये परिवार छुपाना चाह रहा है। देखिए, यहाँ पर डेथ कार्ड भी आया है और जो डेथ कार्ड है वो कहीं ना कहीं ऐसा भी इंडिकेशन दे रहा है कि हो सकता है ये एक प्लान तरीके से किया गया मर्डर है, क्योंकि यहाँ पर ऐसा इंडिकेशन है कि कुछ चीज़ें छुपाई जा रही हैं और यहाँ पर ये कोई दूर से कोई पर्सन इन सब चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर रहा था या इन चीज़ों को करवा रहा था। ऐसा लग रहा है कि कोई इन्वॉल्व है, कोई बहुत दूर का पर्सन इन्वॉल्व है जो इनके घर से बहुत दूर रहता है या दूसरे देश में रहता है, ऐसी भी एनर्जीज़ हैं। तो यहाँ पर कोई अबेंडन महसूस कर रहा था। हो सकता है कि Anil Arora की किसी से यहाँ पर कोई अनबन थी, कोई महिला दिख रही है और ये बहुत ज़्यादा यहाँ पर अबेंडन महसूस कर रहे हैं। ये परिवार के सदस्य भी हो सकते हैं और यहाँ पर एक प्लान तरीके से ये चीज़ कराई गई है। डेथ कार्ड यहाँ पर आया है, कुछ लोग यहाँ पर इन्वॉल्व दिख रही हैं। तो यहाँ पर हो सकता है कि ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो परिवार के अंदर की एक रहस्यमय चीज़ें हो सकती हैं, जो यहाँ पर छुपाने का प्रयास किया जा रहा है। यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि कोई एग्ज़िट भी करना चाह रहा था, यहाँ पर कोई इस रिश्ते से जाना चाह रहा था और यहाँ पे आर्ग्यूमेंट, डेफिनेटली आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं यहाँ पर। हो सकता है ये चीज़ें आगे चल के सामने आएँ, लेकिन यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स तो दिख रहे हैं, हस्बैंड वाइफ में आर्ग्यूमेंट्स दिख रहे हैं। और जो भी आर्ग्यूमेंट्स हैं यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो यहाँ पर प्रॉब्लमेटिक थी, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं एक ऐसा एटमॉस्फेयर बना, एक ऐसा माहौल बना कि यहाँ पर ये चीज़ें प्लान की गई। तो यहाँ पे कोई अबेंडन महसूस कर रहा था, झगड़े लगातार हो रहे हैं, जैसा दिखता है वो असलियत नहीं है, ऐसा भी यहाँ पर इंडिकेशन है जो दिखाया जाता है फ़ोटोज़ में कि सब कुछ बहुत अच्छा है, वो चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। एक परिवार, एक घर जिसके अंदर बहुत ज़्यादा झगड़े, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स, ऐसी एनर्जीज़ यहाँ पर आ रही हैं। और यहाँ पर किसी और बाहर के पर्सन का भी इन्वॉल्वमेंट है, ऐसी एनर्जीज़ भी हैं। कोई एग्ज़िट करना चाहता था यहाँ पर, लेकिन उसके जाने से पहले ही उसको यहाँ पर फिनिश कर दिया गया। तो यहाँ पर ये कोई एक हादसा नहीं है, ना ही ये कोई आत्महत्या है। आत्महत्या तो यहाँ दिख ही नहीं रही है, ये डेफिनेटली डेथ कॉज है। यहाँ पे मर्डर किया गया है, यहाँ पे कुछ लोग इन्वॉल्व हैं, आप देख सकते हैं, कुछ पिलर पे कुछ फेसेस भी दिख रहे हैं। तो ये यहाँ पर प्लान तरीके से किया गया मर्डर है। यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं फैमिली के अंदर की जिन्हें हाइड किया जा रहा है। और यहाँ पर ऐसा भी लगता है कि इससे पहले भी उनके ऊपर ये चीज़ें ट्राई की गई, लेकिन यहाँ पर फाइनली जो इस बार जो अटैम्प्ट हुआ उसमें ये कार्य हो गया। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कुछ लोगों का इन्वॉल्वमेंट है और फैमिली के अंदर भी कुछ चीज़ें यहाँ पर ठीक नहीं लग रही हैं। आपस में वो एक बॉन्ड नहीं दिख रहा है परिवार का। हो सकता है फ़ोटोज़ में दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से रह रहे हैं, लेकिन अंदर की रियलिटी जो है वो कुछ और ही है। तो यहाँ पर ऐसा नहीं लगता कि यह एक आत्महत्या है, ना ही यह एक हादसा लगता है। ये है एक प्लान तरीके से किया गया मर्डर हो सकता है। यहाँ पर आने वाले समय में कुछ और चीज़ें सामने आ सकती हैं। चलिए थोड़ी और क्लैरिटी लेते हैं, जानते हैं क्या हुआ होगा यहाँ पर इनके साथ, क्या हुआ है। देखिए यहाँ पर डेफिनेटली कोई पर्सन, कोई मैसेज मिला है इनको, कोई एक मैसेज मिला है, कोई एक ऐसा इंसिडेंस हुआ है इनके घर में, इनके ऊपर। देख लेते हैं, देख लीजिए इनके घर में ही ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसके कारण ऐसा हुआ है। यहाँ पर कोई मैसेज भी इन्हें मिला है और कोई आउटसाइडर भी यहाँ पर हो सकता है कि घर आया हो, ऐसा भी यहाँ पर लग रहा है। और एक जो यहाँ पे प्रश्न उठ रहा है वो ये है कि सुबह के समय में इन्होंने, ऐसा सुनने में आया है कि इन्होंने आत्महत्या सुबह के समय करी है। तो यहाँ पर ऐसा इंडिकेशन लग रहा है कि ये प्लान तरीके से किया गया है। ये रात्रि में बहुत ज़्यादा क्वारल्स दिख रहे हैं, झगड़े हुए हैं रात्रि में और सुबह तक ये चीज़ें हुई हैं। पर यहाँ पे कोई बाहर का पर्सन डेफिनेटली इन्वॉल्व है, कोई बाहर का पर्सन इन्वॉल्व है। और जैसा कि बॉलीवुड में होता रहा है, बहुत ही मिस्टीरियस डेथ्स हुई हैं, उनमें से ही यह भी एक मिस्टीरियस डेथ है। लेकिन यहाँ पर फैमिली बहुत सारी चीज़ें हैं जो छुपा रही है, कुछ बाहर के लोगों का भी इन्फ्लुएंस है इसमें, और जो परिवार में जो लोग हैं वो भी यहाँ पर एक रहस्य को छुपा रहे हैं, एक बहुत बड़े रहस्य को। तो क्या कभी ये लोग एक्सपोज होंगे, क्या कभी पता चल पाएगा कि क्या हुआ है, या फिर यहाँ पर भी किसी तरीके से इसको हाइड किया जाएगा? देखिए यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि बहुत से बड़े लोग इसमें इन्वॉल्व हैं और यहाँ पे जिन लोगों द्वारा ये चीज़ की गई है, ये देखिए मदर डॉटर दिख रहे हैं यहाँ पर, तो ये कहीं ना कहीं फैमिली का ही एक डिसीजन है ये चीज़ें करने का। प्रॉपर्टी से रिलेटेड इश्यूज़ हो सकते हैं, आप देख सकते हैं प्रॉपर्टी से रिलेटेड इश्यूज़ डेफिनेटली यहाँ पर हैं और यहाँ पर कोई पावर में है। और आप देखें यहाँ पे हैंगमैन की एनर्जीज़ हैं। यहाँ पर कोशिश पहले यह भी होगी कि यहाँ पे ये फंदा लगा लें और सुसाइड कर लें, या फिर इस तरीके से इसको प्रोजेक्ट किया जाए। लेकिन यहाँ पर क्योंकि एसएसआर का केस अभी भी जस्टिस के लिए और उस पर बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आए थे कि ऐसा क्यों, कोई ऐसे सुसाइड क्यों करेगा, ये गलत है। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि एसएसआर के केस को देखते हुए ये वाला जो आइडिया था इसको यहाँ पे कैंसिल किया गया। यहाँ पे दो लेडीज़ दिख रही हैं, मदर डॉटर दोनों, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर ये चीज़ प्लान की गई कि इनको सीधा बिल्डिंग से अगर ये नीचे जाते हैं तो ज़्यादा यहाँ पर ठीक रहेगा। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कुछ चीज़ें छुपाई जा रही हैं। यहाँ पे मदर डॉटर दिख रही हैं। अब ये एनर्जीज किसकी है ये एक देखना होगा, कोई और भी हो सकता है उनकी लाइफ में। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं और एक ऐसा इंटरनल मैटर है, कोर्ट केस भी यहाँ पर दिख रहा है। तो कोई इंटरनल मैटर फैमिली में डेफिनेटली चल रहा था जिसकी वजह से ऐसा हुआ है। और यहाँ पर जो दिखाया जा रहा है वह बिल्कुल भी सत्य नहीं है। यहाँ पर असलियत तो कुछ और ही है, इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर है बहुत से लोगों का, ऐसी एनर्जीज हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको इससे थोड़ी क्लैरिटी मिली होगी। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। अगर आपको पर्सनलाइज रीडिंग चाहिए मुझे WatsApp पर संपर्क कीजिए। और अगर आपको माता की चमत्कारी मंत्रित पोटली चाहिए अपने घर में सुख शांति बनाने के लिए, ब्लैक मैजिक से सुरक्षा के लिए, तो आप मुझे WatsApp पर संपर्क करें। नंबर है nine eight nine nine triple zero three double six. जय माँ काली।